ठोस और द्रव में ऊष्मीय प्रसार की चर्चा करने के बाद अब हम गैस में ऊष्मीय प्रसार के बारे में जानेंगे। किसी भी गैस की अवस्था को बताने के लिए हमें तीन पैरामीटर की आवश्यकता होती है। एक दाब यानी कि प्रेशर, दूसरा आयतन यानी कि वॉल्यूम, तीसरा ताप यानी कि टेम्परेचर। इस तरह से हम पी वी टी की सहायता से किसी भी गैस की अवस्था को डिफाइन कर सकते हैं। अब ये तीनों ही पैरामीटर्स को एक साथ स्टडी करना हमारे लिए कठिन होता है, इसलिए हम इसमें से किसी एक को नियत रख देते हैं और बाकी दो में रिलेशन का अध्ययन करते हैं। यहाँ पर हमको ताप के साथ-साथ गैस में प्रभाव का अध्ययन करना है, मतलब एक पैरामीटर तो हमारे लिए फिक्स है ताप। अब बचे दो पैरामीटर, दाब और आयतन। अब इनमें से एक को हम नियत रखेंगे और दूसरे का संबंध हम ताप के साथ पढ़ेंगे। और इसीलिए जब हम गैस में प्रसार की बात करते हैं तो ये प्रसार गुणांक दो प्रकार के होते हैं, एक आयतन प्रसार गुणांक और दूसरा दाब प्रसार गुणांक। आयतन प्रसार गुणांक को हम गामा से रिप्रेजेंट करते हैं, जबकि दाब प्रसार गुणांक को हम एक स्पेशल चिन्ह बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। आयतन प्रसार गुणांक में हम, आ, दाब को नियत रख देते हैं। अब बचे दो पैरामीटर, एक आयतन और दूसरा ताप। इसका मतलब जब हम ताप में वृद्धि करते हैं तो किसमें परिवर्तन होता है, उसके आयतन में। और इस प्रकार जो प्रसार गुणांक हमें प्राप्त होता है उसे हम आयतन प्रसार गुणांक कहते हैं। और आयतन प्रसार गुणांक गामा बराबर होता है आयतन में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक आयतन इनटू ताप में वृद्धि। अब यदि V बराबर 1 लें और डेल्टा T बराबर भी 1 डिग्री सेल्सियस लें, यानी कि हमने जो गैस लिया है उसका आयतन इकाई लें और उसके ताप में वृद्धि भी 1 डिग्री सेल्सियस की करें, इकाई वृद्धि करें, उस कंडीशन में गामा बराबर डेल्टा V होगा। और इस प्रकार से हम आयतन प्रसार गुणांक को परिभाषित कर सकते हैं। जब किसी भी गैस के लिए दाब नियत हो तो उसके इकाई आयतन में यदि इकाई ताप में वृद्धि की जाए तो उसके आयतन में जो वृद्धि होती है वो आयतन प्रसार गुणांक के मान के बराबर होता है। तो इस प्रकार बच्चों हम आयतन प्रसार गुणांक की परिभाषा भी दे सकते हैं। अब इस आयतन प्रसार गुणांक का ताप के साथ क्या संबंध है, मतलब ताप को यदि हम इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज करते हैं तो आयतन प्रसार गुणांक किस प्रकार बिहेव करता है। चलिए इसे हम एक डेरिवेशन के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों हम आदर्श गैस समीकरण के बारे में जानते हैं। ये एक ऐसा समीकरण होता है जो प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच में रिलेशन बताता है और इस समीकरण के अनुसार PV equal to N R T होता है, जहां N मोलों की संख्या होती है और R यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है। और इस समीकरण को हम समीकरण एक दे देते हैं। अब मान लीजिए हम ताप में वृद्धि कर रहे हैं, दाब नियत है, तो किसमें चेंज आएगा? उसके आयतन में। तो इस समीकरण को हम इस प्रकार लिख सकते हैं, P delta V equal to N R delta T, यानी कि हमने डेल्टा टी वृद्धि की ताप में तो उसके आयतन में डेल्टा वी की वृद्धि हो रही है, परिवर्तन हो रहा है। इसे हम समीकरण दो दे देते हैं। अब समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देते हैं। भाग देने पर कुछ ऐसा समीकरण हमको प्राप्त होगा। हम सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर रहे हैं बच्चों, ताकि हम एक कंक्लूजन तक पहुंच सकें और हम आयतन प्रसार गुणांक और ताप के बीच में संबंध ज्ञात कर सकें। अब यहाँ से बचेगा delta V upon V equal to delta T upon T. अब यहाँ से डेल्टा टी को हम लेफ्ट हैंड साइड ले आते हैं तो ये हो जाएगा delta V upon V delta T equal to one upon T, और delta V upon V delta T ये तो आयतन प्रसार गुणांक है, इसे हम गामा से प्रेजेंट कर देते हैं। तो गामा इक्वल टू होगा वन अपॉन टी, यानी कि जो आयतन प्रसार गुणांक होता है वो परम ताप का व्युत्क्रम होता है। यानी हम किसी भी गैस के यदि परम ताप को ज्ञात कर लेते हैं तो हम उसके आयतन प्रसार गुणांक की गणना कर सकते हैं। अब हम अगले प्रकार के प्रसार गुणांक की बात करेंगे, यह है दाब प्रसार गुणांक। यहाँ पर गैस के आयतन को फिक्स कर दिया जाता है। अब बचे क्या, दाब और ताप। अध्ययन तो हमको ताप के साथ ही दूसरे पैरामीटर का करना है, तो यहाँ पे दाब का संबंध ताप के साथ कैसा होगा हम ये ज्ञात करेंगे। दाब प्रसार गुणांक को हम बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये भी स्पष्ट है कि अब हम ताप में वृद्धि करेंगे तो आयतन फिक्स्ड है यदि, तो किसमें परिवर्तन होगा, उसके दाब में। तो दाब प्रसार गुणांक को हम इस प्रकार लिख सकते हैं, बीटा बराबर delta P upon P delta T, जहां डेल्टा पी दाब में वृद्धि को बता रहा है और डेल्टा टी ताप में वृद्धि को बता रहा है। यहाँ भी आगे हम दाब प्रसार गुणांक और ताप में संबंध ज्ञात करेंगे और इसे ज्ञात करने के लिए हम वही आदर्श समीकरण को यूज करेंगे। आदर्श समीकरण के अनुसार PV equal to NRT होता है, पर यहाँ पर अब हम ताप में वृद्धि कर रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं, तो अब परिवर्तन यहाँ दाब में होगा, ना कि आयतन में, क्योंकि आयतन यहाँ पर नियत रखा गया है। तो इस समीकरण को कुछ इस प्रकार लिखेंगे हम, delta P into V equal to N R delta T, जहाँ डेल्टा टी ताप में परिवर्तन है और डेल्टा पी दाब में परिवर्तन को बताता है। बच्चों एक्चुअली हम यहाँ प्रसार की बात कर रहे हैं, इसलिए हम ताप में वृद्धि की चर्चा कर रहे हैं, पर डेल्टा का मतलब होता है परिवर्तन, और ये जो समीकरण हमने लिखा है वो परिवर्तन के लिए लिखा है। अगर ताप बढ़ाएंगे तो दाब भी बढ़ेगा, लेकिन यदि ताप को हम घटाएंगे तो यहाँ दाब भी घटेगा। तो यहाँ परिवर्तन शब्द एग्जैक्ट शब्द है, पर जब हम प्रसार की बात करें तो नेचुरल रूप से वहाँ वृद्धि हो रही होगी, इसलिए मैं यहाँ पर वृद्धि शब्द का इस्तेमाल कर रही हूँ। पर ये आप ध्यान रखिएगा कि डेल्टा टी या डेल्टा पी लिखते हैं तो वो परिवर्तन को रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ से हम समीकरण दो से समीकरण एक को भाग देते हैं तो इस प्रकार का समीकरण हमको देखने को मिलेगा। और यहाँ से हमें मिलेगा delta P upon P equal to delta T upon T, और डेल्टा टी को हम लेफ्ट हैंड साइड ले आते हैं तो delta P upon P delta T equal to one upon T होगा, और यहाँ से बीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन टी। तो ये इस समीकरण से भी हम देखें तो दाब प्रसार गुणांक भी परम ताप के व्युत्क्रम के रेसिप्रोकल के बराबर होता है, और आयतन प्रसार गुणांक भी परम ताप के रेसिप्रोकल के बराबर था। इसका मतलब इन दोनों समीकरण को कंपेयर करें तो गामा बराबर बीटा होगा, यानी कि आयतन प्रसार गुणांक दाब प्रसार गुणांक के बराबर ही होता है। एक्चुअली बच्चों गैस की अवस्था तो वही है, ये तीन पैरामीटर्स हैं और तीनों को एक साथ लेकर स्टडी करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए हम एक एक करके फिक्स करते जाते हैं और बाकी दो पैरामीटर्स के बीच में हम अध्ययन करते हैं। तो यहाँ तो ताप को करना ही था और दाब और आयतन को हम अलग-अलग से फिक्स करके ताप के साथ संबंध देख रहे थे, लेकिन लास्ट में हमको क्या प्राप्त हुआ कि जो आयतन प्रसार गुणांक है वो दाब प्रसार गुणांक के बराबर ही होता है। इसी आधार पर चलिए ये बताइए कि अगर कोई आदर्श गैस परम ताप में है तो उसका आयतन प्रसार गुणांक कितना होगा या दाब प्रसार गुणांक कितना होगा? ये दोनों का मान तो एक ही होगा क्योंकि ये तो क्लियर है बीटा बराबर गामा है। तो चलिए इसको निकालते हैं, या हम दाब प्रसार गुणांक निकालें या आयतन प्रसार गुणांक करें। ये परम ताप का व्युत्क्रम होगा, यानी कि one upon two seventy three लिखेंगे। इसे सॉल्व करेंगे तो ये three point seven into ten to the power minus three प्रति केल्विन होगा। तो इस प्रकार हम किसी भी आदर्श गैस के आयतन प्रसार गुणांक या दाब प्रसार गुणांक की गणना कर सकते हैं। बच्चों, अब तक हम ये पढ़ते आए हैं कि जब किसी वस्तु को ऊष्मा दी जाती है तो उसके ताप में वृद्धि होती है, जब उससे ऊष्मा ली जाती है तो उसके ताप में कमी आती है। पर ये ताप में वृद्धि कितनी होगी? यदि ऊष्मा दे रहे हैं तो उसके ताप में वृद्धि कितनी होगी, या ले रहे हैं तो उसके ताप में जो कमी आ रही है वो कितनी होगी? ये डिपेंड करता है उस वस्तु का द्रव्यमान कितना है। जैसे आप देखेंगे बच्चों कि आपको यदि एक कप पानी गर्म करना हो तो वो जल्दी गर्म हो जाता है, मतलब उसके ताप में वृद्धि जल्दी हो जाती है। लेकिन आपको एक गंज भर के पानी गर्म करना हो, आप उतनी ही ऊष्मा दे रहे हैं तो उसके ताप में वृद्धि होने में समय लगता है, या यूँ कहें कि उसके ताप में वृद्धि देर से होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एक कप पानी उसका द्रव्यमान कम है और अगर बहुत एक गंज भर पानी ले रहे हैं तो उसका द्रव्यमान अधिक है। तो इसका मतलब जो हम ऊष्मा और ताप के बीच में संबंध स्थापित कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वहां पे द्रव्यमान भी आता है।
साथ साथ हम देखें बच्चों कि अलग-अलग पदार्थ हो उसमें भी ताप में अलग-अलग वृद्धि होती है। आप किसी पदार्थ को गर्म कर रहे हैं, सेम ऊष्मा दे रहे हैं, उसके ताप में जल्दी वृद्धि हो जाती है, किसी पदार्थ को हम ऊष्मा दे रहे हैं उसके ताप में देर से वृद्धि हो रही है। तो ये ऊष्मा और ताप का संबंध है वो डिपेंड करता है द्रव्यमान पर, साथ-साथ वस्तु की, पदार्थ की प्रकृति पर। तो इस प्रकार हम, अ, इस ऐसा समीकरण लिख सकते हैं, जो ऊष्मा की मात्रा है वो निर्भर करती है द्रव्यमान पर, यानी समानुपाती होती है। साथ-साथ ये ऊष्मा की मात्रा निर्भर करती है ताप पर, यानी कि ताप में वृद्धि पर, डेल्टा टी पर। इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब इन दोनों समीकरण को हम यदि कंबाइन करें तो हम लिख सकते हैं डेल्टा क्यू, या डेल्टा क्यू मतलब ये ऊष्मा की मात्रा को रिप्रेजेंट कर रहा है जो आप किसी पदार्थ को दे रहे हैं या ले रहे हैं। एक्चुअली डेल्टा का मतलब परिवर्तन होता है। मैं हर टॉपिक में आपको बच्चों कह रही हूँ क्योंकि हम वृद्धि शब्द का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है तो कभी ऐसी सिचुएशन भी आती है जब हम वस्तु को ठंडा कर रहे हैं, तो ठंडा कर रहे हैं मतलब वहाँ पर उसका रिवर्स प्रोसेस हो रहा है, ऊष्मा दी जाने के बदले ली जा रही है, तब भी हम इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि उस समय ताप में वृद्धि की जगह ताप में कमी आएगी। तो यह वृद्धि शब्द इस्तेमाल किया जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप न्यूमेरिकल में केवल वृद्धि के लिए समीकरण को लगाएं, आप इस समीकरण को कमी वाले न्यूमेरिकल में भी लगा सकते हैं। बस वहां पर परिवर्तन हो रहा है इतना हमको मालूम होना चाहिए, क्योंकि डेल्टा का मतलब परिवर्तन होता है। तो इस तरह से हम देखें डेल्टा क्यू समानुपाती हो जाएगा एम डेल्टा टी के, और जब समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं, बराबर लगाते हैं, तो हम वहां पर एक नियतांक लगाते हैं। यहाँ पर उस नियतांक को हम एस से रिप्रेजेंट करेंगे और ये स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी को रिप्रेजेंट करता है, विशिष्ट ऊष्माधारिता। और ये विशिष्ट ऊष्माधारिता ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो यहाँ से हम देखते हैं कि, अ, अ, डेल्टा क्यू बराबर होगा S into M into delta T, और इस प्रकार हम विशिष्ट ऊष्माधारिता को लिख सकते हैं S is equal to delta Q upon M into delta T. अब इसी इक्वेशन से हम देखें m का मान यदि एक रखो और डेल्टा टी बराबर वन डिग्री सेल्सियस ले लेते हैं हम, यानी कि इकाई वृद्धि कर रहे हैं ताप में, तो उस कंडीशन में S बराबर डेल्टा क्यू होगा। मतलब ये जो विशिष्ट ऊष्माधारिता है किसी पदार्थ की वो किसके बराबर हो जाएगी, दी गई ऊष्मा के बराबर। कब? जब आप ऐसा पदार्थ ले रहे हैं जिसका द्रव्यमान इकाई हो और उसके ताप में इकाई डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की जाए।
तो इस प्रकार बच्चों हम विशिष्ट ऊष्माधारिता को परिभाषित भी कर सकते हैं। किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो इकाई द्रव्यमान के पदार्थ के ताप में इकाई वृद्धि कर सके। और इसी सूत्र से यदि हम विशिष्ट ऊष्माधारिता का मात्रक देखें तो ऊष्मा का मात्रक होता है जूल, द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी और ताप का मात्रक होता है, यहाँ पर हम ऐसा ही मात्रक की बात करें तो ताप के मात्रक को हम केल्विन लेंगे। तो इस प्रकार विशिष्ट ऊष्माधारिता का मात्रक होगा जूल प्रति केजी प्रति केल्विन। और इसका विमीय सूत्र देखें तो जूल का विमीय सूत्र होता है M L square T minus two, द्रव्यमान के लिए हम एम लिखेंगे और ताप के लिए हम के रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल लेटर से। तो इस प्रकार आ, इसका विमीय सूत्र हो जाएगा M zero L square T minus two K minus one. इसी सूत्र से यदि हम देखें तो डेल्टा टी व्युत्क्रमानुपाती होगी विशिष्ट ऊष्माधारिता के एस के। ये मैथमेटिकल इक्वेशन हमने लिख दिया कि ताप में वृद्धि विशिष्ट ऊष्माधारिता के व्युत्क्रमानुपाती है, पर इस मैथमेटिकल इक्वेशन का फिजिकल मीनिंग क्या होगा? यदि हम दो अलग-अलग पदार्थ की वस्तुएं लें, दोनों का द्रव्यमान समान है, एक की विशिष्ट ऊष्माधारिता कम है और एक की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है। अब जब इन दोनों को समान ऊष्मा दी जाएगी, उस समय जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है उसके ताप में वृद्धि कम होगी और जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता कम है उसके ताप में वृद्धि अधिक होगी, मतलब उसके ताप में तेजी से परिवर्तन होगा। दूसरे शब्दों में हम यूं कह सकते हैं, यदि हमने दो पदार्थ लिए हैं, दोनों के द्रव्यमान समान है, तो जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है उसे एक निश्चित ताप तक गर्म करने के लिए अधिक ऊष्मा देनी होगी और जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता कम है उसे उसी ताप तक गर्म करने के लिए कम ऊष्मा की आवश्यकता होगी। अधिक ऊष्मा की आवश्यकता हो रही है मतलब उसे गर्म होने में टाइम लगेगा, मतलब देर लगेगी, और कम ऊष्मा की जरूरत पड़ रही है मतलब वो बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा। तो इस प्रकार हम यूं भी कह सकते हैं कि जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक होती है वो देर से गर्म होता है और जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता कम होती है वो जल्दी गर्म हो जाता है। जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया था कि हम दो अलग-अलग वस्तुओं को गर्म कर रहे हैं, एक देर से गर्म हो रहा है, एक जल्दी गर्म हो रहा है, तो कारण यही है उसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता।
द्रव्यमान भी कारण हो सकता है, लेकिन यहाँ फिलहाल हमने क्या कहा कि दोनों ही पदार्थ के द्रव्यमान समान हो। तो जब द्रव्यमान समान हो तो उसका सीधा कनेक्शन उसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता पर ही होता है, और इसलिए हम कहते हैं कि जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है वो देर से गर्म होगा, और जो देर से गर्म होगा वो देर से ठंडा भी होगा। वैसे ही जिसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता कम है वो कम ऊष्मा देने से गर्म हो जाएगा, यानी कि वो जल्दी गर्म होगा और जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे जो देर से गर्म होगा वो देर से ठंडा क्यों होगा? क्योंकि बच्चों ली गई ऊष्मा और दी गई ऊष्मा वो मान तो समान ही होगी। जितनी ऊष्मा देने से उसके ताप में वृद्धि हुई है, उसके ताप में उतनी कमी लाने के लिए उतनी ही ऊष्मा उसमें से लेनी होगी, और इसीलिए ही जो देर से गर्म होता है वो देर से ठंडा भी होता है। और इसी को हम अपने डेली लाइफ में भी एक्सपीरियंस करते हैं। आपने देखा होगा बच्चों कि समुद्र के किनारे की जलवायु एक समान ही रहती है, दिन में भी वैसे ही एटमॉस्फेयर रहता है और रात में भी लगभग वैसे ही एटमॉस्फेयर रहता है, क्योंकि पानी की विशिष्ट ऊष्माधारिता बहुत अधिक होती है। अब पानी की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है, इसका मतलब पानी देर से गर्म होगा और पानी देर से ठंडा भी होगा। इसीलिए ही दिन के समय में उसके द्वारा ली गई ऊष्मा, जब गर्म हो रहा है, दिन में सूरज है, उसी के ताप से ही तो पानी गर्म हो रहा है, तो ये देर से गर्म होगा। इसलिए तो हम समुद्र के पानी को छूते हैं तो वो हमें गर्म नहीं लगता, हालाँकि वो दिन भर सूरज के नीचे रहता है, लेकिन वो पानी हमें गर्म नहीं लगता क्योंकि वो देर से गर्म होता है। इसलिए इसलिए जो उसके ऊपर की हवाएं हैं उस पर ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता। और रात के समय में भी जब वो ठंडा होने का प्रयास करेगा तो ऊष्मा को लिबरेट करेगा, उत्सर्जित करेगा। उस कंडीशन में वो देर से करेगा, मतलब धीरे धीरे, ये प्रोसेस स्लो प्रोसेस होती है और इसलिए वातावरण में फर्क पता नहीं चलता, जो अंतर आता है वो हमको लगभग नगण्य नहीं लगता है। जबकि वहीं हम मैदानी एरिया की बात करें तो मिट्टी की विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान कम होता है, इसलिए ये जल्दी से गर्म भी हो जाता है और जल्दी से ठंडा भी हो जाता है। और इसीलिए जब ये गर्म होता है तो ये ऊष्मा को अवशोषित करता है, इसके ताप में जल्दी जल्दी वृद्धि हो जाती है, तो दिन के समय वातावरण गर्म हो जाता है और रात के समय ये उतनी ही तेजी से ठंडा भी हो जाता है और इसीलिए ऊष्मा इसमें से लिबरेट हो जाती है और इसीलिए इसके वातावरण में भी परिवर्तन हो जाता है। ऐसे ही विशिष्ट ऊष्माधारिता के और भी डेली लाइफ एप्लीकेशंस हैं। बच्चों, मैंने आपको बताया कि जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान बहुत अधिक होता है और इसी का उपयोग हम आ, सिकाई करने के लिए भी करते हैं। आप देखेंगे बच्चों कि जब हड्डियों में दर्द रहता है या कभी हमको चोट लग जाती है, डॉक्टर सिकाई करने के लिए कहते हैं, तो हम वाटर बैग्स का इस्तेमाल करते हैं। रबर की एक बैग होती है जिसमें हम गर्म पानी डाल देते हैं। जब हम पानी को गर्म करते हैं तो इसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक होने के कारण ये धीरे से गर्म होता है और जब धीरे से गर्म होगा तो जब इसमें से ऊष्मा बाहर निकलेगी तो ये धीरे से ठंडा भी होगा। और इसीलिए जब हम इस वाटर बैग में या फिर कभी-कभी हम बॉटल का भी इस्तेमाल करते हैं, इसमें गर्म पानी रखकर जब अपने शरीर के ऊपर रखते हैं हम तो उसमें से धीरे-धीरे ऊष्मा बाहर की ओर निकलती है, मतलब धीरे-धीरे पानी ठंडा होता है और काफ़ी देर तक हम सिकाई कर सकते हैं। ऐसे ही बच्चों, आपने व्हीकल में रेडिएटर सुना होगा। रेडिएटर हीट को उत्सर्जित करता है। अब इसे ठंडा रखा जाना है तो इसके चारों तरफ हम पानी रख देते हैं, मतलब इसे पानी डालते हैं हम। पानी की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक होती है, इसलिए ये ऊष्मा मिलने पर भी इतने आसानी से गर्म नहीं होता, इसे गर्म होने में समय लगता है। और यूँ कह सकते हैं कि ये पानी इस रेडिएटर के ताप को कम ही बनाकर रखता है। इसलिए रेडिएटर में कूलेंट के रूप में हम पानी का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान अधिक होता है। तो बच्चों, ऐसे ही अपने डेली लाइफ में और ढेर सारे एग्जाम्पल हैं जो कि विशिष्ट ऊष्माधारिता से जुड़े हुए हैं। चलिए विशिष्ट ऊष्माधारिता पर आधारित हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
100 ग्राम पानी को 30 डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी? दिया गया है m बराबर 100 ग्राम, डेल्टा टी बराबर 80 minus thirty equal to fifty degree Celsius, S बराबर 1 कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस। सूत्र अनुसार Q बराबर होता है m into S delta T और यहाँ पे सारे मान हम इस इक्वेशन में पुट अप करेंगे, मिलेगा 100 into one into fifty equal to five hundred calorie.
अब हम अगले कॉन्सेप्ट के बारे में चर्चा करते हैं जिसे हम हीट कैपेसिटी या ऊष्माधारिता के नाम से जानते हैं। बच्चों, विशिष्ट ऊष्माधारिता और ऊष्माधारिता ये दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं। हालाँकि दोनों का संबंध दी गई ऊष्मा से ही है। हमने विशिष्ट ऊष्माधारिता के बारे में जब चर्चा की थी तब ये कहा था कि ये किसी भी इकाई द्रव्यमान के ताप में इकाई वृद्धि करने के लिए जो ऊष्मा दी जाती है उसे हम उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, विशिष्ट ऊष्माधारिता कहते हैं।
यहाँ पर भी ये दी गई ऊष्मा है, लेकिन यहाँ पर पदार्थ का द्रव्यमान निश्चित नहीं रहता। आप किसी भी द्रव्यमान के पदार्थ को यदि ऊष्मा देकर उसके ताप में इकाई वृद्धि करते हैं तो यह दी गई ऊष्मा ही उस पदार्थ की ऊष्माधारिता कहलाती है, हीट कैपेसिटी कहलाती है। और हमने विशिष्ट ऊष्माधारिता के अनुसार ये सूत्र देखा था, डेल्टा क्यू बराबर एम एस डेल्टा टी। यदि यहाँ पर मैं डेल्टा टी बराबर वन लिखूं, यहाँ पर द्रव्यमान को वन नहीं लिखेंगे। द्रव्यमान वन हम कब लिखते हैं? जब हम विशिष्ट ऊष्माधारिता की बात करते हैं। जब हम केवल ऊष्माधारिता की बात करते हैं तो कोई भी द्रव्यमान का पदार्थ हम ले सकते हैं, बस उसके ताप में वृद्धि इकाई होनी चाहिए। तो डेल्टा टी बराबर वन लेती हूँ तो उस केस में डेल्टा क्यू बराबर एम इंटू एस होता है और यह ऊष्मा की मात्रा ही ऊष्माधारिता कहलाती है। और यहाँ से हम देखें तो ये m इंटू एस है। ये डेल्टा क्यू एक्चुअली क्या है? ये ऊष्मा की मात्रा है। और हमने क्या कहा कि वह ऊष्मा की मात्रा जो किसी भी पदार्थ में उसके ताप में इकाई वृद्धि कर सके। इसका मतलब जो डेल्टा क्यू हम यहाँ पे दर्शा रहे हैं यही ऊष्माधारिता है और इस ऊष्माधारिता को हम कैपिटल लेटर एस से दर्शाते हैं। तो ये एस बराबर हो जाएगा M into S, small letter S विशिष्ट ऊष्माधारिता, कैपिटल लेटर एस ऊष्माधारिता। और इस प्रकार हम ऊष्माधारिता को एक नए रूप में भी परिभाषित कर सकते हैं। किसी भी पदार्थ की ऊष्माधारिता उसके द्रव्यमान और विशिष्ट ऊष्माधारिता के गुणनफल के बराबर होती है। हम यहाँ से एक और सूत्र भी देख सकते हैं। अगर एम एस को एक साइड लिखूं तो ये हो जाएगा delta Q upon delta T, और एम इंटू एस क्या है? ये ऊष्माधारिता है। तो एस बराबर होगा delta Q upon delta T. तो इस प्रकार इस सूत्र से हम देखें किसी भी पदार्थ की ऊष्माधारिता उस पदार्थ को दी गई ऊष्मा और उसके ताप में वृद्धि के अनुपात के बराबर होती है। तो इस प्रकार हम हीट कैपेसिटी को अलग-अलग रूप में परिभाषित कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट यही है कि किसी भी पदार्थ के ताप में यदि इकाई वृद्धि की जाए तो उसे दी गई ऊष्मा ऊष्माधारिता के बराबर होती है। अब इसका मात्रक देखेंगे। Delta Q upon delta T हमने लिखा, यानी कि, अ, ऊष्मा अपॉन ताप लिखेंगे तो जूल अपॉन केल्विन, इसका ऐसा ही मात्रक है। या फिर हम कहते हैं कि उसके ताप में इकाई डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की जा रही है, इसलिए हम ऐसा ही मात्रक में ही जूल प्रति डिग्री सेल्सियस भी लिखते हैं। और यदि सीजीएस पद्धति में देखें तो ऊष्मा का मात्रक होता है कैलोरी, इसलिए हम लिखते हैं कैलोरी प्रति डिग्री सेल्सियस। अब इसका विमीय सूत्र देखेंगे।
ऊष्मा के लिए विमीय सूत्र होगा M L square T minus two और ताप के लिए होगा केल्विन। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं M L square T minus two K minus one. ऊष्मा और ताप से जुड़े हुए अब हम एक और कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करेंगे, जिसे हम मोलार स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी के नाम से जानते हैं। हिंदी में इसे हम मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता कहते हैं। बच्चों, नाम से हमें समझ में आ रहा है, यहाँ पर पदार्थ को हम मोल में कैलकुलेट कर रहे हैं। मोल क्या होता है? एक मोल पदार्थ की वह मात्रा होती है जिसमें पदार्थ में एवोगैड्रो संख्या के पार्टिकल्स हों। वैज्ञानिक एवोगैड्रो ने एक संख्या बताई, उनके अनुसार एवोगैड्रो संख्या है 6.023 into ten to the power twenty three. यदि किसी भी पदार्थ में इतने पार्टिकल्स होते हैं तो वह पदार्थ की मात्रा एक मोल कहलाती है। तो यहाँ पर जो हम ऊष्मा की मात्रा कैलकुलेट कर रहे हैं वो ऐसे पदार्थ के लिए कर रहे हैं जिसकी कैलकुलेशन आप मोल में कर रहे होंगे। और मोलार स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी को हम सी से दर्शाते हैं और इसका सूत्र होता है delta Q upon N delta T, जहां एन मोलों की संख्या होती है, डेल्टा टी ताप में वृद्धि और डेल्टा क्यू दी गई ऊष्मा की मात्रा। अब इसी सूत्र से हम देखें, यदि n equal to one लो, यानी नंबर ऑफ मोल्स, मोलों की संख्या हम वन ले रहे हैं, डेल्टा टी यानी कि ताप में वृद्धि वो भी हम इकाई ले रहे हैं, उस कंडीशन में C बराबर हो जाएगा डेल्टा क्यू, यानी ये जो मोलार स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है वो ऊष्मा की मात्रा के बराबर ही होगा। इसके अनुसार मोलार स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ऊष्मा की वह मात्रा है जो एक मोल के पदार्थ के ताप में इकाई वृद्धि कर सके। और इस सूत्र से हम इसका मात्रक देखें तो ऊष्मा को तो हम जूल में ही नापते हैं, एन मतलब ये मोलों की संख्या मोल में लिखेंगे और डेल्टा टी प्रति डिग्री सेल्सियस। तो इस प्रकार इसका एसआई मात्रक होता है जूल प्रति मोल प्रति डिग्री सेल्सियस। और इस तरह से बच्चों हमने ऊष्मा और ताप से जुड़े हुए तीन कॉन्सेप्ट लगातार पढ़े और ये तीनों में थोड़ा-थोड़ा ही डिफरेंस है। एक विशिष्ट ऊष्माधारिता, एक ऊष्माधारिता और एक मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता। हालांकि इन तीनों टर्म्स की हमने परिभाषा भी बताई, इसका सूत्र भी देखा, इसका मात्रक भी देखा, पर फिर भी कभी हम इन तीनों में कंफ्यूज भी हो जाते हैं। तो चलिए एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं जिनमें हम इन तीनों राशियों को कैलकुलेट करेंगे ताकि ये तीनों ही कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में अच्छी तरह से बैठ सकें।